अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। और जी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपने बच्चों के फेवरेट वेजिटेबल और एग्स के सैंडविच। वेजिटेबल खाना कोई भी बच्चा पसंद नहीं करता है, पर एग्स हर बच्चा शौक से खाता है। तो इस रेसिपी की सबसे अच्छी यही बात है कि हम इसमें अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं और अपने बच्चों को अच्छे से खिला सकते हैं। इस सैंडविच को आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी रख कर दे सकते हैं और टी टाइम में उन्हें स्नैक्स के तौर पर भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इन्हें कैसे बनाना है। तो इस टेस्टी और हेल्दी सैंडविच को बनाने के लिए मैंने लिए हैं यहाँ पर चार उबले हुए अंडे। इन्हें मैंने उबाल कर छील लिया है और तीनों तरह की मैंने यहाँ पर शिमला मिर्ची ले ली है और इसके साथ ही मैंने लिए थोड़ी सी पत्ता गोभी। तो अब इन अंडों को हम साइड में रख देंगे और ये सारी ही वेजिटेबल्स को हम चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं ये शिमला मिर्च को और पत्ता गोभी को मीडियम साइज़ में ही चॉप कर रही हूँ। आप भी जब इस सैंडविच को बनाएं तो इन्हें मीडियम साइज़ में ही चॉप करें, क्योंकि जो सैंडविच होता है उसमें ज़्यादा मोटी या ज़्यादा बारीक वेजिटेबल्स अच्छी नहीं लगती हैं। तो देखिए हमारी सारी ही वेजिटेबल्स चॉप हो चुकी है और अब मैंने यहाँ पर ले ली है एक बड़ी सी प्याज और इसको भी हम मीडियम साइज़ में चॉप कर लेंगे। जिस तरह से हम ऑमलेट के लिए चॉप करते हैं ना, बस उसी तरह से हमें इन प्याज़ों को चॉप कर लेना है। तो ये देखिए प्याज को भी मैंने इस तरह से मीडियम साइज़ में चॉप कर लिया है और इधर हमारा पैन भी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम बटर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बटर ऐड कर दिया है इसमें और लो फ्लेम पे ही हम इस तरह से बटर को मेल्ट कर लेंगे। अगर आपके पास बटर नहीं है तो इसकी जगह फिर आप देसी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ, अपने तेल में इस रेसिपी को नहीं बनाना है। इस रेसिपी को बटर में ही बनाया जाता है, तभी इसका टेस्ट एकदम रेस्टोरेंट जैसा आता है। तो जैसे ही हमारा बटर मेल्ट हो जाए वैसे ही हमें इसमें ये सारी ही वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे जिन्हें हमने चॉप करके रखा था। आप अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल्स ले सकते हैं और अगर इनमें से आपके पास कुछ कम है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं और जो भी वेजिटेबल्स आपके पास है उन्हीं से आप इस सैंडविच को बना सकते हैं। अभी सारी ही वेजिटेबल्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे बटर में और फ्लेम को हमें बिल्कुल लो रखना है। बिल्कुल भी तेज़ फ्लेम पे हमें इन सब्जियों को नहीं पकाना है। बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इन सब्जियों को इस तरह से चलाते हुए पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। बस दो से तीन मिनट के लिए ही हमें इन सब्जियों को इस तरह से चलाते हुए पकाना है ताकि इन सब्जियों का हल्का सा कच्चापन ख़त्म हो जाए और जब हम सैंडविच को खाएं ना तो हमें ये कच्ची ना लगे। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच बारीक चॉप की हुई हरी मिर्चें। ये तीखी वाली हरी मिर्चें हैं, इसलिए मैंने इसमें सिर्फ एक चम्मच लिया है और आधा चम्मच हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। आप हरी मिर्चें अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ले सकते हैं, कम या ज़्यादा। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो थोड़ी ज़्यादा ले लें और अगर आपको ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं है तो आप इसमें कम कर सकते हैं। तो देखिए अब इन दोनों चीज़ों को भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी वेजिटेबल्स जो है वो पककर तैयार है। ये बहुत अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुकी है और अब हम गैस को कर देंगे बंद और इनको ठंडा होने देंगे। तब तक हमारी वेजिटेबल्स ठंडी होती हैं तब तक के हम एग्स को चॉप कर लेंगे। तो पहले हम एक अंडे को इस तरह से दो हिस्सों में अलग कर लेंगे और अंदर वाले पार्ट को हम उसके साइड में रख देंगे और जो बाहर वाला पार्ट है उसको हम मीडियम साइज़ में इस तरह से चॉप कर लेंगे। तो सारे ही अंडों को मैंने इस तरह से मीडियम साइज़ में चॉप कर लिया है और अंडे का जो भी पार्ट चॉप हो चुका है इसे हम इस बोल में डाल देंगे। अब ये जो अंडे का अंदर वाला पार्ट है ना, इसको भी हम इस तरह से बिल्कुल बारीक चॉप कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से आपने बिल्कुल बारीक बारीक इसे चॉप कर लेना है।
अब इस पार्ट को भी उठाकर हम इसी बोल में डाल देंगे। इधर हमारी सब्जियाँ भी अच्छे से ठंडी हो चुकी है तो अब इन्हें भी हम इस बोल में निकाल देंगे। ये आप देख सकते हैं, बहुत अच्छी तरीके से ठंडी हो चुकी हैं सारी सब्जियाँ। तो जब भी आप इस रेसिपी को ट्राई करें ना तो आप सबसे पहले इसकी सारी सब्जियों को पकाकर अच्छे से ठंडा कर लें और उसके बाद ही आप इसका सैंडविच बनाएँ। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच चिल्ली फ्लेक्स और आधा चम्मच ही हम इसमें कुटी हुई काली मिर्चें ऐड कर देंगे। तो चिल्ली फ्लेक्स आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं, कम या ज़्यादा जैसा भी आपको पसंद हो। इसके साथ ही हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धना ऐड कर देंगे। और अब हरे धने के साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे चॉप किए हुए अंडे। तो यहाँ पे मैंने अंडे का अंदर वाला और बाहर वाला दोनों पार्ट एक साथ ही इसमें शामिल कर दिया है। तकरीबन सारी ही चीज़ें मैंने इसमें शामिल कर ली है। अब इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैं इन्हें कांटे की मदद से अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो देखिए सारी ही सब्जियाँ अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब इसमें हम mayonnaise ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर वेज mayonnaise ली है। ये आपको किसी भी किराना स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। और अगर आपके पास घर की बनी हुई mayonnaise है तो आप उसे भी इसमें शामिल कर सकते हैं। आप इसको डालने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें, इसे थोड़ी ज़्यादा ही डालें क्योंकि ये बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है और इससे इस सैंडविच का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो देखिए तकरीबन पाँच से छः चम्मच mayonnaise मैंने इसमें ऐड कर दी है। अगर मुझे ज़रूरत लगी तो मैं इसमें बाद में और भी शामिल करूँगी। मैंने चाय के चम्मच से पाँच से छः चम्मच mayonnaise ली है क्योंकि मैं पाँच से छः ही सैंडविच बनाने वाली हूँ। आप अगर इससे ज़्यादा या कम बना रहे हैं तो फिर आप उसके हिसाब से mayonnaise का इस्तेमाल कर सकते हैं। mayonnaise भी इसमें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब हम इसके सैंडविच तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर चार ब्रेड लिए हैं। मैं आपको चार ब्रेड से ही सैंडविच बनाकर दिखाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने पहले दो ब्रेड लिए हैं। तो अब इस ब्रेड पर हम थोड़ा थोड़ा करके mayonnaise वाला मिक्सचर रखते जाएँगे। तो ये आप देखिए, इस तरह से आपने थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिक्सचर रखते जाना है और इसको अच्छे से चम्मच की मदद से फैलाते जाना है। ये देखिए इस तरह से। तो मैंने अच्छे से मिक्सचर को इस पर फैला दिया है। अब इस पर हम एक खाली ब्रेड रखेंगे। तो अब ब्रेड को इस पर रखने के बाद हम इसको हल्के हाथों से प्रेस कर देंगे अच्छे से जमा कर, ताकि ये जो ब्रेड है ये इसकी कटिंग होते टाइम अलग ना हो इससे। ये देखिए इस तरह से आपने हल्के हाथों से इसको अच्छे से प्रेस कर देना है। और अब हम इसको कट कर लेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम इसकी आसपास की बॉर्डर को कट कर देंगे। तो अब हम इसी तरह से इसकी चारों तरफ की बॉर्डर को कट कर लेंगे। और अब हम इसे दो हिस्सों में कट कर लेंगे। आप चाहे तो आप इसे चार हिस्से में भी कट कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा एक सैंडविच तो बन करके रेडी है। अब इसे हम एक प्लेट में रख लेंगे। तो अब हम इसी तरह से दूसरा सैंडविच भी तैयार कर लेंगे। पहले इस पे mayonnaise वाला मिक्सचर लगा देंगे और अच्छे से फैला देंगे इसको। अब इस पर हम दूसरा ब्रेड रख देंगे और इन दोनों को हम अच्छे से सेकेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक पैन को अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें हम थोड़ा सा बटर डाल देंगे और बटर के मेल्ट होते ही हम इस पर सैंडविच रख देंगे। सैंडविच को हम अच्छे से सेकेंगे इस तरह से घुमाते हुए। तो ये देखिए मैंने हल्के से इसको प्रेस कर दिया है और अब हम हाथों की मदद से इसको अच्छे से घुमाएंगे।
और घुमाते हुए हम इसको अच्छे से, तो हमें इस सैंडविच को दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो ये देखिए आप थोड़ी थोड़ी देर में इस तरह से इसको घुमाते रहें ताकि ये हर जगह से अच्छे से सिक जाए। एक तरफ से तो हमारा सैंडविच बहुत अच्छे तरीके से सिक चुका है। अब इसे हम पलटे की मदद से पलट देंगे और दूसरे तरफ से भी हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। तो पहले हम इसमें थोड़ा सा बटर लगाएंगे और इसको दूसरी तरफ से भी हम अच्छे से सेकेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। आप देख सकते हैं हमारे सैंडविच का कलर कितना बढ़िया आया है, एकदम गोल्डन कलर का। दूसरी तरफ से भी हम इसको इसी तरह से घुमाते हुए सेक लेंगे, हल्का हल्का सा प्रेस करते हुए। और लीजिए हमारा सैंडविच बन करके तैयार है। अभी मैं आपको पलट कर दिखाती हूँ कि दूसरे तरफ से भी इसका कितना बढ़िया कलर आया है, आप देख सकते हैं। अब इसको हम बीच में से कट कर लेंगे ट्रायंगल शेप में। आप चाहे तो आप अपनी पसंद के किसी भी शेप में इसको कट कर सकते हैं। तो लीजिए फटाफट से तैयार है बच्चों के फेवरेट egg mayo sandwich. मेरी ये रेसिपी आपको थोड़ी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें, क्योंकि मैं अपनी चैनल पे ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ और रेमेडीज़ शेयर करती रहती हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।